Hello everyone, welcome to this channel. जैसे कि आप जानते हैं, शकरकंदी खाने में जितनी टेस्टी लगती है उतनी ये हेल्दी भी होती ही है। तो आज मैं इसकी बनाकर तैयार कर रही हूँ एक ऐसी टेस्टी रेसिपी जो मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगी और टेस्टी इतनी होगी कि आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार तो ज़रूर बनाएंगे ही। तो सबसे पहले शकरकंदी को पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है, इस पर कोई भी मिट्टी वगैरह नहीं लगी हो। अब इसको हमें एक नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा कट कर देना है। इस तरीके से सभी शकरकंदी को हमें दोनों तरफ से काट कर रख लेना है। अब इसके बाद में हमें लेना है एक पिलर और पिलर की हेल्प से इसका ऊपर वाला छिलका उतार देना है। जैसे हम आलू को छीलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से इसको भी छील लेना है। अब जब सब शकरकंदियाँ हमने पील ऑफ कर ली हैं तो हमने इनको पानी में डाल दिया है ताकि ये काली ना पड़े। पानी में डालने के बाद में अब जैसे हम गाजर आलू काटते हैं ना, इस तरह से आप किसी भी शेप में इनको काट सकते हैं। छोटे-छोटे टुकड़े काट कर हमें तैयार कर लेने हैं। अगर आपके पास और भी कम टाइम है तो आप छोटे टुकड़े भी मत काटिए, शकरकंदी के तीन से चार टुकड़े कर दीजिए, तब भी ये रेसिपी बनाई जा सकती है। ये देखिए, इस तरह से मैंने टुकड़े कर लिए हैं। अब लिया है एक कुकर। कुकर में सभी पीसेस को हम इस तरह से ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने यहाँ पर यूज़ किया है 500 ग्राम शकरकंदी का, तो मैं यहाँ इसमें डालूंगी 500 ग्राम के जितना दूध। दूध डालने के बाद में अब मैं इसमें डालूंगी आधा चम्मच इलायची का पाउडर और बस अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको रख देंगे गैस का फ्लेम ऑन करके सिम फ्लेम पर। कुकर का ढक्कन बंद करके सिम गैस के फ्लेम पर इसको पकने देना है जब तक तीन से चार सीटियां नहीं आ जाती हैं। चार सीटी लगवाने के बाद में जब इसकी गैस अच्छे से निकल गई है तब कुकर को खोल लेना है। अब इसको आप देख सकते हैं जो शकरकंदी है वो काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। एक करछी की हेल्प से इस तरह से हम इसको चेक करेंगे, ये काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसको इस तरह से मैश कर देंगे। दो मिनट का टाइम हमें लगेगा मैश करने में। और इसके बाद में जब आप देखेंगे कि हमारी ये रेसिपी कितनी कितनी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है, तो आप जिसको भी खिलाएंगे सब सरप्राइज़ रह जाएंगे कि ये आपने शकरकंदी से बनाई है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए, कोई भी ये पहचान नहीं पाएगा कि ये शकरकंदी से बनी है। बहुत बहुत ज़्यादा ये टेस्टी होती है। आप इसमें थोड़ा दूध और मिला सकते हैं अगर ये आपको टाइट नज़र आ रही है तो। शकरकंदी को बहुत अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें डालेंगे चीनी, जितना भी आप खाना पसंद करते हो उसके अकॉर्डिंग इसमें मीठा डाल सकते हैं।
अब चीनी को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप इसमें बरूदा डालना चाहते हैं नारियल का या फिर कोई भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो टुकड़े करके डाल सकते हैं। अब इसको निकाल लेंगे एक दूसरे बर्तन में और ये देखिए, ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है। सर्विंग के लिए बनकर तैयार हुई है शकरकंदी की खीर। बिना उबाले, बिना कद्दूकस किए झटपट से बनाइए, खाइए और कमेंट करके बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.